साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है योग्यता और मेहनत। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, पुराने ज़माने की बात है। एक मजदूर बिल्कुल अकेला था। कभी कभी उसे आवश्यकता होती तो वो मजदूरी कर लेता, तो कभी वो यूं ही रह जाता। एक बार उसके पास खाने को कुछ नहीं था तो वो घर से मजदूरी ढूंढने के लिए निकल पड़ा। गर्मियों का मौसम था, धूप बहुत तेज थी। उसे एक व्यक्ति दिखा जिसने एक बहुत भारी संदूक उठा रखा था। उसने उस व्यक्ति को पूछा कि क्या आपको मजदूर चाहिए? उस व्यक्ति को मजदूर की आवश्यकता भी थी, इसीलिए उसने संदूक मजदूर को उठाने के लिए दे दिया। संदूक को अपने कंधे पर रख कर वो मजदूर चलने लगा। गरीबी के कारण उस मजदूर के पैरों में जूते नहीं थे। सड़क की जलन से बचने के लिए कभी-कभी वह किसी पेड़ की छाया में थोड़ी देर खड़ा हो जाता था। पैर जलने से वो मन ही मन झुंझला उठा और उस व्यक्ति से बोला कि ईश्वर भी कैसा अन्यायी है, हम गरीबों को जूते पहनने लायक पैसे भी नहीं दिए। मजदूर की बात सुनकर वो व्यक्ति खामोश रहा। दोनों थोड़ा आगे बढ़े ही थे कि तभी उन्हें एक ऐसा व्यक्ति दिखा जिसके पैर नहीं थे और वह जमीन पर घिसटते हुए चल रहा था। यह देखकर वह व्यक्ति मजदूर से बोला कि तुम्हारे पास तो जूते नहीं हैं, परंतु इसके तो पैर ही नहीं हैं। जितना कष्ट तुम्हें हो रहा है उससे कहीं अधिक कष्ट इस समय इस व्यक्ति को हो रहा होगा। तुमसे भी छोटे और दुखी लोग संसार में हैं। तुम्हें जूते चाहिए तो और अधिक मेहनत करो। हिम्मत हार कर भगवान को दोष देने की जरूरत नहीं है। ईश्वर ने नगद पैसे तो आज तक किसी को भी नहीं दिए हैं, परंतु भगवान मौके सबको बराबर देता है। उस व्यक्ति की बातों का मजदूर पर गहरा असर हुआ। वह उस दिन से अपनी कमियों को दूर करके अपनी योग्यता और मेहनत के बल पर बेहतर जीवन जीने का प्रयास करने लगा। साध संगत जी, एक बार एक गांव में कुछ मित्र मंडली बनाकर बैठे थे और वो लोग ईश्वर के अन्याय पर चर्चा कर रहे थे। तभी एक व्यक्ति बोला कि भगवान कितना निर्दयी है, उसे तनिक भी दया नहीं आती। कितने ही लोग भूकंप में मर जाते हैं, कितने ही बेघर हो जाते हैं, कितने ही अपंग हो जाते हैं, बेचारे जिंदगी भर जीवन का भार ढोते रहते हैं। तो इतने में दूसरा व्यक्ति बोला कि ईश्वर बड़ा ही पक्षपाती है, दुष्टों को अमीर बना देता है और सज्जनों को गरीब। ये भगवान मेरी तो समझ के बाहर है। इतने में तीसरा बोला कि भाई, इस संसार में ईश्वर नाम की कोई चीज नहीं, ये सब बकवास की बातें हैं। इतने में चौथा बोला, हाँ सही कहते हो भाई, किंतु हमारे शास्त्र तो ईश्वर को बताते हैं। मुझे तो लगता है ईश्वर होंगे भी तो किसी तानाशाह की तरह पड़े होंगे किसी बैकुंठ में।
इसी तरह से लोगों की बातचीत चल रही थी और पास में से एक दार्शनिक गुजर रहे थे। उनके कानों पर लोगों की ये बातें पड़ी तो वो लोगों के पास आए और बोले, भाइयों चलो मेरे साथ, मैं आप सभी को एक अजूबा दिखाना चाहता हूँ। सभी हैरानी से दार्शनिक के साथ चल दिए। दार्शनिक महोदय सभी को खेतों की ओर ले गए और दो खेतों के बीचों बीच जाकर खड़े हो गए। एक तरफ थी फूलों की खेती और दूसरी तरफ थी तंबाकू की खेती। दार्शनिक महोदय बोले, धरती भी कैसा अन्याय करती है, एक फसल से खुशबू आती है और एक से बदबू। उनके पास खड़े लोग बोले, नहीं नहीं श्रीमान, ये दोष धरती का नहीं, इसमें बोए गए बीजों का है। जहाँ फूलों के बीज बोए गए वहां से खुशबू आती है और जहाँ पर तंबाकू के बीज बोए गए वहां से बदबू आती है। इसमें धरती को दोष देना ठीक नहीं। दार्शनिक महोदय बड़े ही विनम्र भाव से बोले, जी आपका कहना सही है, धरती को दोष देना मेरी मूर्खता है, किंतु मुझे ये बताइए कि ईश्वर के संसार रूपी खेत में ईश्वर को दोषी ठहराना कहाँ की समझदारी है, जो आप ईश्वर को अन्यायी और पक्षपाती कह रहे थे। इंसान जैसे कर्मों के बीज अपने जीवन में बोएगा उसको वैसा ही फल मिलेगा, वैसा ही उसकी फसल होगी। इसके लिए ईश्वर को दोष देना कहाँ तक उचित है। सभी लोगों को उनकी बात समझ में आ गई थी कि ईश्वर हमेशा सबके साथ न्याय ही करता है। जो लोग ईश्वर पर दोषारोपण करते हैं वो या तो खुद की गलती स्वीकार नहीं करना चाहते हैं या फिर वो अपने अज्ञान का परिचय दे रहे होते हैं। ज़रूरी तो नहीं कि जिसे आप अच्छा कहें वो आपके लिए अच्छा हो। कभी कभार सामायिक दर्द और नुकसान हमारे भविष्य के लिए लाभदायक सिद्ध हो सकते हैं। जैसे जब किसान बुआई करता है तब वह नुकसान में रहता है, क्योंकि वो मेहनत भी करता है और महंगे बीज मिट्टी में मिला देता है, किंतु फिर भी धैर्यपूर्वक परिश्रम करते रहने पर जो पारितोषिक उसे प्राप्त होता है उससे वो और उसका पूरा परिवार खुशियों से भर उठता है। एक बार की बात है कि दो भाई थे, लेकिन दोनों का जो स्वभाव था उसमें ज़मीन आसमान का अंतर था। एक संत सेवी था तो दूसरा वैश्यगामी। एक रात वह संत सेवी भाई संत की सेवा करके घर आ रहा था तो रास्ते में उसके पैर में खूंटी गड़ गई। बड़ा गहरा जख्म हो गया, उसका बड़ा खून बह गया। वो बड़ी मुश्किल से घर पहुंचा। उसी रात वैशाल्य से लौट रहे वैश्यगामी भाई को रास्ते में लाखों रुपयों का हीरो का हार पड़ा मिला। रात में वैश्यगामी भाई कहने लगा, मैं तो पहले से ही कहता था कि कुछ नहीं रखा है इन संतों में, अब देख लिया कि तुम यहाँ दर्द से कर रहा रहे हो और मैं ऐश कर रहा हूँ। दोनों ने विचार किया कि किसी जानकार के पास उन्हें चलना चाहिए। सुबह होते ही वो एक ज्योतिषी के पास पहुंच गए। अपना परिचय दिए बिना ही दोनों की जन्म पत्रिकाएं ज्योतिषी के आगे रख दी गई। ज्योतिषी ने पहले संत सेवी की पत्रिका उठाई, उसे पढ़कर वो पत्रिका उन्होंने एक तरफ रख दी और बोले, ये पत्रिका मेरे पास क्यों ले आए हो? यह तो कल रात मर गया होगा।
और वैश्यगामी की पत्रिका देखी तो बोले कि ये किस देश के राजा की पत्रिका है, मेरा सौभाग्य है जो ऐसी पत्रिका मेरे पास आई। साध संगत जी, यही सत्कर्म और दुष्कर्म का फल है। वर्तमान का सत्कर्म पूर्व जन्म के पाप को काटकर सूली का शूल बना देता है और वर्तमान का दुष्कर्म पूर्व जन्म के पुण्य को नष्ट करके सम्राट को भी सामान्य मनुष्य बना देता है। हमें समझना होगा कि जो हमारी वर्तमान हालत है उसके हम खुद ही जिम्मेदार हैं। आपकी परिस्थिति आपके कर्म का ही फल है। अपनी भूल दूसरों पर मत ला दो, ना तो भगवान पर ला दो और ना ही अपने भाग्य पर। आपका ही पाप चक्रवृद्धि ब्याज सहित आप पर आकर गिरता है, तब कोई ताकत उसे रोक नहीं पाती। अब वायु तो निरंतर बहती है, जिस जहाज का पाल खुला हो वह वायु का उपयोग कर आगे बढ़ जाए, पर जिसका पाल खुला नहीं है वो वायु को क्यों दोष दे। यूं ही ईश्वर की कृपा तो निरंतर बरसती है। जिसके पास सत्कर्म हो वो भगवान की कृपा का लाभ उठाकर आगे बढ़ जाए, फिर जिसके पास सत्कर्म नहीं है वह ईश्वर को दोष क्यों दे। सदा भगवान और संतों की सेवा करते रहें और यही एकमात्र सत्कर्म है। अपने जीवन में भरपूर मेहनत करें और किसी भी चीज़ के लिए भगवान को कभी भी दोषी ना ठहराएं, क्योंकि जो कोशिश करते हैं, जो मेहनत करते हैं, उनके कभी हार नहीं होती। अगर कभी किसी काम में या पढ़ाई में हमारी हार हो जाए तो अपने आप को कमज़ोर मत समझो, क्योंकि गिरता हमेशा वही है जो चलना जानता है। तुम्हारे पास जो है वो तुम्हारे हिसाब से तो कम है, लेकिन एक बार किसी दूसरे की नज़र से तो देखो तो तुम्हारे पास बहुत कुछ है। ज़रूरी नहीं है कि हर सपना पूरा ना हो सके, क्योंकि लाखों सपनों में एक सपना ज़रूर पूरा होता है। बस उस सपने को पूरा करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि ज़िंदगी कभी ना कभी हमें मौका ज़रूर देती है। आखिर में हम यही कहना चाहेंगे कि अगर जीवन में कभी बुरा समय आ जाए तो एक बात ज़रूर याद रखना कि हर बुरे समय के बाद अच्छा समय ज़रूर आता है। और ये मत सोचिए कि आपके पास पैसा नहीं है, बंगला नहीं है, गाड़ी नहीं है, क्योंकि आपके पास तो सिर्फ ज़्यादा पैसा, गाड़ी, बंगला नहीं है, लेकिन आपके अलावा कई लोग तो ऐसे भी होते हैं जिनके पास रहने के लिए घर भी नहीं होता है। इसीलिए मेहनत करें और भगवान को कभी भी किसी चीज़ के लिए दोषी ना ठहराएं। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साथ संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.